और इतना पैसा बच रहा है जी, इतना पैसा बच रहा है। 70 साल में आपको बता रहा हूं, हमको बेवकूफ बनाया कि सरकार गरीब है, सरकार घाटे।
वैसे में मैंने केंद्र सरकार से तुरंत राहत के तौर पे दिल्ली के कर्मचारियों की तनख्वाह दी जा सके इसके लिए और दिल्ली के और बाकी ज़रूरी काम तुरंत ऑफिसेज के चलाए जा सकें इसके लिए 5000 करोड़ रुपए की मांग की है।
हम किसी को सपोर्ट नहीं करेंगे because जो लोग हमें वोट दे रहे हैं वो ईमानदारी के लिए वोट दे रहे हैं, वो बीजेपी और कांग्रेस से त्रस्त होकर वोट दे रहे हैं।
आज अगर कांग्रेस का गठबंधन हो जाए, बीजेपी सातों सीटें हार जाएगी। उनको मना मना के थक गए। मुझे नहीं समझ आता कि उनके मन में क्या है।
भारत में नेता अक्सर अपने बयानों से पलटते ही दिखाई देते हैं। नेता शायद बयान देकर भूल जाते हैं कि उन्होंने क्या कहा। हम बस उनके इन्हीं बयानों को आपको दिखाते हैं। आज हम बात कर रहे हैं दिल्ली के चीफ मिनिस्टर arvind kejriwal की। आज हम आपको उनके कुछ ऐसे बयान दिखाएंगे जिन पर kejriwal ने यू टर्न लिया हो। पहले बात करते हैं दिल्ली के बजट को लेकर kejriwal की। kejriwal हर बार यही कहते दिखाई देते हैं कि दिल्ली सरकार के पास फंड की कमी नहीं है और दिल्ली सरकार मुनाफे में है।
आपका राज्य भी छोटा है, आपको हवाई जहाज की जरूरत क्या है?
हमने फिजूल खर्ची बंद करी है, हमने भ्रष्टाचार बंद करा है और इतना पैसा बच रहा है जी, इतना पैसा बच रहा है। 70 साल में आपको बता रहा हूं, हमको बेवकूफ बनाया कि सरकार गरीब है, सरकार घाटे। 5 साल से दिल्ली सरकार नफे में चल रही है, मुनाफे में चल रही है। आपका बिजली मुफ्त कर दी, पानी मुफ्त कर दिया, किराया मुफ्त कर दिया, इतने सारे काम कर दिए और फिर भी दिल्ली का बजट मुनाफे में चल रहा है।
सो पैसे की कमी नहीं है। अगर फिजूल खर्ची बंद कर दें और अगर करप्शन खत्म कर दें, सरकार में पैसे की कमी नहीं है, नीयत की कमी थी अभी तक। अच्छी नीयत वाली सरकार हो तो सब कुछ हो सकता है।
पर कोरोना के दौरान manish sisodia प्रेस कॉन्फ्रेंस करके केंद्र सरकार से ही फंड मांगते दिखे।
तो अभी ये समझ में आया कि दिल्ली सरकार को लगभग लगभग केवल सैलरी देने के लिए और ऑफिस के ज़रूरी खर्च उठाने के लिए 3500 करोड़ रुपए हर महीने की ज़रूरत है। तो इस वक्त दिल्ली सरकार के सामने सबसे बड़ा संकट ये भी है कि अपने कर्मचारियों की तनख्वाह कैसे दी जाए। वैसे में मैंने केंद्र सरकार से तुरंत राहत के तौर पे दिल्ली के कर्मचारियों की तनख्वाह दी जा सके इसके लिए और दिल्ली के और बाकी ज़रूरी काम तुरंत ऑफिसेज के चलाए जा सकें इसके लिए 5000 करोड़ रुपए की मांग की है। मैंने केंद्रीय वित्त मंत्री जी को चिट्ठी लिखी है कि वो दिल्ली सरकार के लिए तुरंत 5000 करोड़ रुपए की सहायता दें।
जब kejriwal नए नए इलेक्शन लड़ने आए थे तब वह ये कहते दिखाई देते थे कि बीजेपी और कांग्रेस के साथ वह कभी गठबंधन नहीं करेंगे और कांग्रेस पर सवाल भी उठा रहे थे।
त्रिशंकु विधानसभा बनती है तो arvind kejriwal उसमें क्या करेंगे?
हम किसी को सपोर्ट नहीं करेंगे because जो लोग हमें वोट दे रहे हैं वो ईमानदारी के लिए वोट दे रहे हैं, वो बीजेपी और कांग्रेस से त्रस्त होकर वोट दे रहे हैं।
तो ये क्लियर है कि arvind kejriwal ना बीजेपी के किसी चीफ मिनिस्टर को सपोर्ट करेंगे ना कांग्रेस को करेंगे।
बिल्कुल क्लियर है, 100%।
क्योंकि कसम है, ना बीजेपी से गठबंधन करेंगे ना कांग्रेस से गठबंधन करेंगे।
हमने कल यही सोचकर चिट्ठी भी तैयार कर ली थी, लेकिन देर रात पता चला कि कांग्रेस ने अनकंडीशनल सपोर्ट का एक लेटर एलजी साहब को सौंपा है। हमें बड़ा आश्चर्य हुआ, हमने तो कांग्रेस से सपोर्ट मांगी ही नहीं थी, वो खुद ही सपोर्ट दे रहे हैं। आज तक भारत की राजनीति में कभी ऐसा नहीं हुआ, फ्री में सपोर्ट देने के लिए तैयार है। तो साहब, कोई सपोर्ट अनकंडीशनल तो होती नहीं है। इसके पीछे इनकी क्या मंशा है, कुछ ना कुछ तो इसका राज है।
पर kejriwal एक भाषण में कांग्रेस को उनकी पार्टी के साथ गठबंधन ना करने पर आलोचना कर रहे थे।
भाई साहब, हम कांग्रेस को मना मना के थक गए, मना मना के थक गए, गठबंधन कर लो, गठबंधन कर लो, उनकी समझ में नहीं आ रहा। आपसे पूछना चाहता हूं, होना चाहिए नहीं होना चाहिए गठबंधन? आज अगर कांग्रेस का गठबंधन हो जाए, बीजेपी सातों सीटें हार जाएगी। हारेगी कि नहीं हारेगी? जमानत जब्त हो जाएगी। दोस्तों, उनको मना मना के थक गए। मुझे नहीं समझ आता कि उनके मन में क्या है, और मुझे अब नहीं समझ ये नहीं समझ आता उत्तर प्रदेश में कांग्रेस क्या कर रही है। उत्तर प्रदेश में जो कांग्रेस गई है वो सपा और बसपा को कमजोरी करने के लिए गई है। दिल्ली के अंदर कांग्रेस आम आदमी पार्टी को कमजोर करने में लगी हुई है और उत्तर प्रदेश के अंदर कांग्रेस सपा और बसपा को कमजोर करने के अंदर लगी हुई है। लेकिन हम लड़ेंगे, और मेरा दिल कहता है कांग्रेस चाहे साथ आए ना आए, कांग्रेस ने मना कर दिया है, हम अकेले लड़ेंगे।
अब बात करते हैं kejriwal द्वारा किए सीसीटीवी लगाने के वादे को लेकर। kejriwal ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि वह 10-15 लाख सीसीटीवी कैमरे दिल्ली में लगवाएंगे।
पूरे दिल्ली के अंदर आम आदमी पार्टी 10 से 15 लाख सीसीटीवी कैमरा लगाएंगे। कोई अगर कुछ करेगा गड़बड़, उसे पता है मेरी रिकॉर्डिंग हो रही है, मैं पकड़ा जाऊंगा। एक प्रैक्टिकल और इफेक्टिव खाका तैयार किया है। आज दिल्ली के अंदर अगर कोई गलत काम करता है, उसे ये डर नहीं है कि मैं पकड़ा जाऊंगा। पूरी दिल्ली के अंदर सीसीटीवी कैमरा लगाए जाएंगे और हमने हिसाब लगाया है कि 10 से 15 लाख सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे।
पर जब एंकर ने इस बार के चुनावों के दौरान kejriwal से 15 लाख सीसीटीवी कैमरों की बात कही तो उन्होंने इसे झूठ बताया और बीजेपी पर इस पर निशाना साधा।
15 लाख कैमरे क्या लगाने का वायदा आपने पहले किया?
कभी नहीं। हमने कहा था दिल्ली में जितने कैमरों की जरूरत होती है लगाएंगे, और लगाने शुरू कर दिए।
तो ये 15 लाख का आंकड़ा आया कहां से उनके दिमाग में?
वो amit shah जी के दिमाग की उपज है।
वो झूठ की फैक्ट्री है जो बीजेपी वालों के पास है।
इसके अलावा kejriwal ने ABP news के इंटरव्यू में ये कहा था कि भारत के किसी इलाके से अगर कोई दिल्ली आता है तो हम उनका भी ख्याल रखेंगे।
अगर दिल्ली सरकार भी यही एटीट्यूड ले लेते कि विदेशों से जो लोग आ रहे हैं वो संक्रमित निकल रहे हैं, इसलिए उनको दिल्ली में हवाई जहाज से उतरने नहीं देंगे, ये क्या एटीट्यूड है? हमारे देश के लोग हैं, जो विदेशों से दिल्ली आए वो भी मेरे देश के हैं, जो बिहार के लोग हैं वो भी मेरे देश के हैं, जो यूपी के लोग हैं वो भी मेरे देश के हैं, जो तमिलनाडु के हैं वो भी मेरे देश के हैं।
कि सभी लोग हमारे हैं, कोई भी कहीं भी जाने के लिए आजाद है।
मैं किसी के ऊपर कोई टीका टिप्पणी नहीं करना चाहता। ये टाइम राजनीति करने का नहीं है। मजदूर हैं, मजदूर अपने घर जाना चाहते हैं, उनमें से कुछ जरूर संक्रमित होंगे। अब बाहर से लोग दिल्ली भी आ रहे हैं तो उनका हम इंतजाम करते हैं, उनका इलाज कराएंगे, अगर वो संक्रमित होंगे उनका इलाज कराएंगे, उनको ठीक करेंगे।
पर बाद में kejriwal ने एक ऐलान किया कि दिल्ली के सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटलों में सिर्फ दिल्ली वासियों का ही इलाज होगा।
बॉर्डर्स को खोलने के बाद दिल्ली सरकार के जो 10,000 दिल्ली सरकार के जो अस्पताल हैं वो अस्पताल केवल दिल्ली के लोगों के लिए रिजर्व होने चाहिए। प्राइवेट अस्पताल केवल दिल्ली वालों के लिए रिजर्व रहेंगे कोरोना तक। तो मुझे लगता है कि ये एक बैलेंस है जिसमें दिल्ली वालों के हितों की भी रक्षा होगी।
deshbhakt को दिए एक इंटरव्यू में kejriwal हेट स्पीच और हिंदू मुस्लिम एंगल पर बीजेपी को क्रिटिसाइज करते दिखाई दिए।
देश उससे आगे नहीं बढ़ेगा, मॉब लिंचिंग से आगे नहीं बढ़ेगा।
करेक्ट।
देश हिंदू और मुसलमान के बीच में जहर घोलने से आगे नहीं बढ़ेगा। देश साध्वी प्रज्ञा जैसे लोगों को टिकट देने से आगे नहीं बढ़ेगा। देश हेमंत करकरे जैसे शहीदों का अपमान करने से आगे नहीं बढ़ेगा।
पर न्यूज़ 18 के इंटरव्यू में kejriwal खुद ही हनुमान चालीसा पढ़ते दिखाई दिए।
अच्छा, वैसे मुझे नहीं पूछना चाहिए, लेकिन आपने क्योंकि बोला हनुमान भक्त, तो हनुमान चालीसा आती है आपको?
हाँ जी, आती है, बिल्कुल आती है, ज़रूर सुनाएंगे। अच्छा है और हनुमान चालीसा से बहुत शांति भी मिलती है। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीश तिहु लोक उजागर।
तो
साबित हो गया मैं सच्चा हिंदू।
कौन होता हूँ
खैर, ये थी कुछ वीडियोस जिसमें kejriwal अपने बयानों से पलटते हुए दिखाई दिए। हम उम्मीद करेंगे कि kejriwal जी अपना काम ठीक से करेंगे और दिल्ली की जनता की परेशानियों को हल करेंगे। Bureau report, Punjab today TV.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.